तो First of all good morning to all of you. Next lecture देखते हैं अपन, लेक्चर नंबर 17, कंबाइंड स्ट्रेसेस। तो कंबाइंड स्ट्रेसेस क्या होते हैं? ये कॉम्बिनेशन होता है दो स्ट्रेसेस का, उसको अपन बोलते हैं कॉम्बाइंड स्ट्रेसेस। तो कॉम्बाइंड स्ट्रेसेस के कारण क्या इफेक्ट पड़ते हैं, क्या चीज़ें हम कैलकुलेट करते हैं, वो सब चीज़ों को देखेंगे। तो हम देखते हैं, देखो सबसे पहले अपना एक तो होगा कौन सा स्ट्रेस, कौन सा कॉम्बाइंड स्ट्रेस, एक तो होगा हमारा कॉम्बाइंड, हेडिंग लिख देते हैं इसको हम, combined bending and torsional stresses. First पढ़ेंगे हम कौन सा combined stress, combined bending and torsional stresses. इसमें क्या होता है, जैसे हमारी कोई शाफ्ट है, उस शाफ्ट पे क्या हो रहा है, एक लोड लगा हुआ है ये W, और साथ में उस पर एक मोमेंट भी लग रहा है, कौन सा, ट्विस्टिंग मोमेंट, वो क्या है हमारा, टी लग रहा है, ठीक है। इस लोड के कारण, इस <clears throat> इस लोड के कारण क्या होगा, इस शाफ्ट पर इस लोड के कारण बेंडिंग मोमेंट जनरेट होगा कि नहीं होगा? इस लोड के कारण क्या होगा, बेंडिंग मोमेंट। और वो जो बेंडिंग मोमेंट जो हमारा जनरेट होगा ना, उसकी डायरेक्शन क्या होगी हमारी, ऐसी ही तो होगी, ठीक, हर एक पॉइंट पर। तो दोनों ही चीजें लग रही हैं। अपना क्या है, लोड, लोड के कारण बेंडिंग मोमेंट होगा, हो सकता है डायरेक्टली बेंडिंग मोमेंट भी लग रहा हो एक। अब इस ट्विस्टिंग मोमेंट या टॉर्क को मैं रेड पेन से डिनोट कर देता हूँ। ये तो लग रहा है हमारा कैसे, ये तो लग रहा है हमारा ऐसे, ठीक, इस तरह से लग रहा है हमारा, यूँ घूमेगा। और जो हमारा बेंडिंग मोमेंट लग रहा है इस बीम पर, वो कैसे लग रहा है इस वाले पॉइंट पर, वो लग रहा है इस तरीके से, कैपिटल एम। तो बेंडिंग मोमेंट के कारण तो ये यूँ जाने की कोशिश करेगी, नीचे बेंड करने की कोशिश करेगी, और ट्विस्टिंग मोमेंट के कारण क्या होना चाहेगी, ये ट्विस्ट होना चाहेगी। तो इन दोनों के कारण क्या होता है, हम क्या करेंगे ऐसे केसेस में, हम डिजाइनिंग के लिए क्या करते हैं, मैंने आपको बताया था जब भी कॉम्बिनेशन ऑफ स्ट्रेसेस होगा, जो मैं आपको डिटेल में पढ़ा चुका हूं, <clears throat> केवल ये लग रहे थे पहले टेंसाइल, अब दोनों तरफ टेंसाइल, अब इसके साथ में शियर भी लग रहा है। तो हम क्या करते हैं, ये अलग था, ये अलग वैल्यू थी, अलग वैल्यू थी, इन तीनों के इफेक्ट के कारण हम इस बॉडी के अंदर क्या निकालते थे, प्रिंसिपल स्ट्रेसेस निकालते थे, और उन प्रिंसिपल स्ट्रेसेस के अकॉर्डिंग हम बॉडी का डिजाइन करते थे। मतलब हमारे जो स्ट्रेंथ है उसकी वैल्यू इन स्ट्रेसेस से ज्यादा रखते थे हम। तो इस तरह से हम डिजाइन करते थे। यहां पर भी सेम कॉन्सेप्ट है। तो देखो अगर आप मैं इस सरफेस की बात करूं, इस सरफेस पर आपको अगर दिख रहा है तो देखो इस टॉर्जन, ये जो टॉर्क है, टॉर्क के कारण क्या होगा, शियर स्ट्रेस होगा, कौन सा, टो होगा, ठीक है, इसके कारण तो होगा हमारा टो। और इसी सरफेस पर, सरफेस पर ये वाला प्लेन दिख रहा है, इस सरफेस का ये वाला पॉइंट है, इस पॉइंट पर क्या लग रहा है हमारा, इस वाले पॉइंट पर लग रहा है हमारा बेंडिंग मोमेंट। तो इसका किस तरीके का डायग्राम बन चुका है, इसका जो स्ट्रेस डायग्राम बनेगा हमारा वो बनेगा इस तरीके से।
सरफेस पर किसी पॉइंट पर कैसे बनेगा? बेंडिंग मोमेंट होगा तो उसके कारण तो बेंडिंग स्ट्रेसेस आएंगे, वो तो होंगे हमारे सिग्मा, और जो हमारे टॉर्जनल स्ट्रेसेस हैं वो कौन से हैं, वो ये है हमारे टो। टो कौन से हैं, ये हमारे टॉर्जनल स्ट्रेसेस। तो टॉर्जनल स्ट्रेसेस और बेंडिंग स्ट्रेसेस का अपना ये <clears throat> surface पर डिस्ट्रीब्यूशन है, ये सरफेस पर जो मैंने दिखाया हुआ है इस तरह। तो इसका अपन क्या बनाएंगे, इस कंडीशन के अकॉर्डिंग अपन क्या निकालेंगे, प्रिंसिपल स्ट्रेसेस और प्रिंसिपल, प्रिंसिपल स्ट्रेसेस निकालेंगे और उन प्रिंसिपल स्ट्रेसेस के अकॉर्डिंग अपन बॉडी का डिजाइन करेंगे। तो ये कॉम्बिनेशन थी स्ट्रेसेस की, ये कॉम्बिनेशन था मोमेंट और टॉर्जन का, उसके कारण किसके मोमेंट के कारण हुआ हमारा बेंडिंग स्ट्रेसेस और टॉर्क के कारण क्या हुआ हमारा शियर स्ट्रेसेस। इस कॉम्बिनेशन के कारण हमने क्या किया, प्रिंसिपल स्ट्रेसेस ज्ञात किया और उसके अकॉर्डिंग हमने डिजाइनिंग की। तो इसका पूरा पूरा उद्देश्य क्या था, इसका पूरा उद्देश्य था हमारे डिजाइनिंग से रिलेटेड था ये हमारा। तो डिजाइनिंग के लिए हम हमेशा प्रिंसिपल स्ट्रेस ज्ञात करते हैं, तो इस कंडीशन के लिए अपन प्रिंसिपल स्ट्रेस को कैसे ज्ञात करेंगे, वही सिंपल वे और कुछ भी अलग नहीं है, बस शाफ्ट के लिए अलग हो जाता है। तो फॉर्मूला वही है जो मैंने आपको लिखवाई थी, most important equation of principal stresses, वही इक्वेशन यहाँ पर काम आएगी और उसके अंदर बस हम इन वैल्यूज को चेंज कर देंगे। सिग्मा की जगह क्या लिख देंगे, उसकी जगह क्या लिखेंगे वो हम बाद में लिखेंगे, पहले हम combined bending and torsional stress में लिखेंगे। जब किसी बीम नहीं आएगा यहाँ पे शाफ्ट, क्योंकि टी तो केवल शाफ्ट पे लगेगा। जब किसी शाफ्ट पर टॉर्क के साथ साथ बेंडिंग मोमेंट भी अप्लाइड होता है तो उस बीम में ट्विस्टिंग व बेंडिंग दोनों होती है। ट्विस्टिंग भी होगी और बेंडिंग भी होगी, ट्विस्टिंग और बेंडिंग दोनों होती है, जिससे कि टॉर्जनल शियर स्ट्रेस व बेंडिंग स्ट्रेस उत्पन्न होते हैं। इन कॉम्बिनेशन ऑफ स्ट्रेसेस के लिए हम प्रिंसिपल स्ट्रेसेस ज्ञात करते हैं, जिससे कि शाफ्ट का डिजाइन किया जाता है। बात क्लियर है भाई? उससे अपन शाफ्ट का डिजाइन करेंगे प्रिंसिपल स्ट्रेस। तो प्रिंसिपल स्ट्रेस कैसे याद करेंगे? तो आप ये डायग्राम बना, पहले आप ये लिखेंगे, उसके बाद में ये डायग्राम बनाएँगे, पहले लिखेंगे उसके बाद डायग्राम बनाएँगे। मैं मिटा देता हूं, और डायग्राम के बाद फिर क्या लिखना है वो अपन देखो। डायग्राम के बाद क्या लिखना है, डायग्राम के बाद लिखना है अपन को प्रिंसिपल स्ट्रेसेस को निम्न प्रकार ज्ञात करते हैं। तो सिग्मा पी वन या सिग्मा पी टू बराबर हम जानते हैं sigma x plus sigma y by two plus minus एक बटे दो root sigma y minus sigma x का होल स्क्वायर प्लस में फोर टू एक्स वाई का स्क्वायर। यहाँ पर देखो क्या क्या चीज जीरो हो जाएगी, सिग्मा एक्स तो है नहीं, here in this condition sigma y बराबर जीरो, ठीक है। हेयर इन दिस कंडीशन क्या क्या है, ये इसको मैंने इक्वेशन वन डाल दिया, ये आप जानते हो पहले से सिग्मा एक्स बराबर क्या है, सिग्मा एक्स की वैल्यू कितनी है, ये सिग्मा के बराबर, और सिग्मा क्या होता है हमारा, सिग्मा होता है एम बाय जेड, और एम बाय जेड का मतलब क्या था हमारा थर्टी टू कितना था एम अपॉन जेड, जेड बराबर आई अपॉन वाई, आई कितना था pi d four by sixty four, Y कितना डी बाई टू मतलब पाई डी क्यूब अपॉन में थर्टी टू, एम अपॉन में पाई डी क्यूब थर्टी टू, बत्तीस एम अपॉन में पाई डी क्यूब, बत्तीस एम अपॉन में पाई डी क्यूब, ये अपन लिख भी चुके हैं अभी थोड़ी देर पहले। सिग्मा वाई क्या है हमारा जीरो है, लग ही नहीं रहा तो जीरो हो गया। टो एक्स वाई क्या है हमारा टो के बराबर, इसकी वैल्यू कितनी होती है हमारी, ये होती है हमारी टी अपॉन में जेड टी, तो टी कितना है, टी रहेगा सिक्सटीन टी अपॉन में pi d cube. Putting these in equation one, तो सिग्मा पी वन बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा सिग्मा एक्स बत्तीस एम अपॉन में पाई डी क्यूब प्लस एक बटे दो रूट बत्तीस एम अपॉन में पाई डी क्यूब का स्क्वायर प्लस में फोर सिक्सटीन टी अपॉन में पाई डी क्यूब। देखो सिग्मा एम अपॉन में पाई डी क्यूब प्लस में जीरो डिवाइड बाय टू भी आएगा ये, सिग्मा पी वन बराबर सिक्सटीन एम अपॉन में पाई डी क्यूब प्लस में वन बाई टू, यहाँ से अपना कॉमन लोगे आप तो बत्तीस M upon pi D cube, मतलब यहाँ से अपना आ जाएगा सिक्सटीन अपॉन में पाई डी क्यूब बत्तीस, तो यहाँ से अपना कॉमन आया बत्तीस, एक बटे दो पहले से था, इंटू में बत्तीस अपॉन में पाई डी क्यूब, ठीक है, रूट अंदर बच गया क्या एम स्क्वायर प्लस में टी स्क्वायर। तो यहाँ से और मैं क्या कॉमन ले सकता हूँ, सिक्सटीन, ये कट गया अपना, सिक्सटीन अपॉन में पाई डी क्यूब कॉमन ले लिया, एम प्लस में रूट एम स्क्वायर प्लस में टी स्क्वायर। तो ये क्या है सिग्मा पी वन, मतलब हमारा ये लिख देता हूं मैं, सिग्मा पी वन में क्या है, मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस, ये है भैया मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस। ऐसे हम माइनर निकाल, माइनर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो यहीं लिख देता हूं मैं, यहाँ पर लिख देता हूँ इसके नीचे, चलो मैं इसको ऊपर ही लिख देता हूँ, ये ये आप इसको उतार लो, मैं इसे मिटाता हूँ। तो सिग्मा पी वन आ गया अपना sixteen upon pi D cube M plus में root M square plus T square. Sigma P two बराबर सिक्सटीन अपॉन में pi D cube minus pi D cube common ले लिया, M minus root M square plus T square, ठीक है। ये कौन सा है, माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस। और हमारा टोमैक्स मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस क्या हो जाएगा, ये होता है हमारा अंडर वाली कंडीशन, मतलब सिक्सटीन अपॉन में पाई डी क्यूब क्यूब आएगा root M square plus T square. पढ़ चुके हो भाई ये तो आप सारी चीज़ें, ये वाली टर्म ही तो होती है हमारी टोमैक्स। तो ये आपने तीनों चीज़ निकाल ली, तो इसके अनुसार अपन डिजाइन करते हैं। तो आपको अगर किसी क्वेश्चन में दे रखा है ना, आपको फॉर्मूला पूछेगा या फिर ऐसा क्वेश्चन पूछेगा, आपको एम दे देगा, टी दे देगा और पूछेगा मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस बताओ, माइनर बताओ, तो आप ऐसे निकालोगे। तो ये था हमारा पहला पॉइंट कॉम्बाइंड स्ट्रेसेस का। तो पहला तो हम पढ़ चुके हैं कॉम्बाइंड कौन से stresses, combined bending and torsional stresses. Second पढ़ेंगे हम combined direct and bending stresses. ये डायरेक्ट स्ट्रेस बेंडिंग स्ट्रेस के कॉम्बिनेशन से क्या-क्या चीज़ें हमारे काम की हैं, उन सभी चीज़ों को हम देखते हैं। तो हम इसके बाद में नेक्स्ट लिखेंगे कॉम्बाइंड, नेक्स्ट है हमारा combined direct and bending स्ट्रेसेस। देखो भाई क्या होता है, हम इसे केवल कंप्रेशन मेंबर के लिए पढ़ रहे हैं। मान लीजिए हमारा ये कोई कॉलम है, ठीक है भाई, इस कॉलम का ये है इसका सीजी। अगर आपने क्या किया है, लोड लगाया इसके ऊपर, ये तो कौन सा लोड है, डायरेक्ट है। डायरेक्ट कौन सा है, direct compressive load, direct compressive load, ठीक है। इस डायरेक्ट कॉम्प्रेसिव लोड के कारण इसमें कौन से स्ट्रेस जनरेट होंगे, direct, here only direct compressive stresses will generate, ये जनरेट होंगे बस। लेकिन क्या हुआ, अगर आप इस लोड को कुछ इसेंट्रिसिटी पर लगा देते हो तो क्या प्रॉब्लम हो जाएगी। आपने अगर इस लोड को यहाँ ना लगा करके और आपने क्या किया, इस लोड को कुछ इसेंट्रिसिटी ई पर लगा दिया, कितनी दूरी पर, ई इसेंट्रिसिटी पर लगा दिया, तो इस इसेंट्रिक कंडीशन में इस पी लोड को जब भी हम इसेंट्रिसिटी की बात करते हैं ना, तो सबसे पहले अपन उसका एनालिसिस करने के लिए अपन को कंप्लीट लोड को कहाँ ट्रांसफर करना होता है, उसके सीजी पर। तो पी तो यहाँ लग रहा था, तो एक तो पी पहुँच जाएगा यहाँ पे, और क्या पहुँच जाएगा इसके कारण मोमेंट, कौन सा मोमेंट, पी इंटू में ई, और पी इंटू ई कौन सा मोमेंट होगा आप सोचो। इस तरह से कॉलम है मेरा, यहाँ पर पी लग रहा है, सेंटर यहाँ पर है, तो ये क्या कर रहा है, देखो यहाँ पर पी लग रहा है, यहाँ पर सेंटर है, ये इस सेंटर से इधर वाले पार्ट को तो दबाने की कोशिश कर रहा है और उधर वाले को उठाने की कोशिश कर रहा है, और ये वाला हमारा जो कॉलम है वो इस तरह से खड़ा था, वो क्या हो जाएगा, बेंड हो जाएगा। इस तरह की कोशिश करेगा ये, इस वाली पोजीशन में जो हमारा कॉलम है वो ऐसे होने की कोशिश करेगा, मतलब क्या कर रहा है, ये बेंड कर रहा है हम कह सकते हैं। और आप इसको अगर हॉरिजॉन्टली देखोगे तो ये क्या हो चुकी है, हमारी कैंटिलीवर बीम वाली कंडीशन बन गई। मतलब यहाँ पर कोई मोमेंट लगा हुआ है, जिस मोमेंट के कारण ये बीम क्या कर रही है, कैंटिलीवर बेंड हो रही है, बेंड हो रही है। तो देखो आप, मतलब ये जो पी को आपने इसेंट्रिसिटी पर लगाया तो वो, वो क्या कर रहा है, ऑटोमेटिकली एक मोमेंट डेवलप कर रहा है, जिस मोमेंट के कारण क्या हो रही है, बेंडिंग हो रही है। और इसके सरफेस पर कौन से स्ट्रेसेस डेवलप होंगे, बेंडिंग स्ट्रेसेस। तो बेंडिंग स्ट्रेसेस कौन से डेवलप होंगे आपके, आप जानते हो बेंडिंग स्ट्रेसेस। इस वाले पोर्शन में तो क्या होगा हमारा, कॉम्प्रेसिव, कॉम्प्रेसिव को आप प्लस मान रहे हो, इसको माइनस मान रहे हो, तो देखो ये तो हो गए हमारे कॉम्प्रेसिव स्ट्रेसेस और ये हो गए कौन से, टेंसाइल स्ट्रेसेस। तो इस सीजी से इधर दे तो कॉम्प्रेसिव हो रहा है, कॉम्प्रेसिव को मान रहे प्लस, इसको मान रहे माइनस, ये है हमारे टेंसाइल स्ट्रेसेस।
तो ये भाई देखो क्या हुआ था, ये हमारे हमने लोड को किसी एसेंट्रिसिटी पर लगा दिया, तो जिसके कारण क्या हो रही है, बेंडिंग हो रही है। तो ये कौन सा केस है, अब देखो इस बेंड, एक तो लोड पी लग रहा था, इस लोड के कारण तो कौन सा स्ट्रेस डेवलप होगा हमारा, पी अपॉन में एरिया। अगर आप ये करोगे तो आएगा हमारा कौन सा, डायरेक्ट स्ट्रेस सिग्मा डी। और ये जो P into E moment develop हो रहा है उसके कारण कौन सा स्ट्रेस डेवलप होगा हमारा, P into E के कारण M आएगा, और M के कारण कौन सा होता है अपना M upon I sigma upon Y. तो सिग्मा ये कौन सा होता है, ये होता है हमारा बेंडिंग स्ट्रेस, सिग्मा बी बराबर एम इंटू में एम अपॉन में जेड। तो ये कौन सा हो गया हमारा बेंडिंग स्ट्रेसेस। तो एसेंट्रिक लोडिंग में हमारे दो स्ट्रेसेस डेवलप होते हैं, डायरेक्ट और बेंडिंग। इस कॉम्बिनेशन को ही हम क्या बोलते हैं, direct and bending combination, combined direct and bending stresses, इसी को बोलते हैं combined direct and bending stresses. तो, अ, कॉलम के केस में जब लोड को किसी एसेंट्रिसिटी पर लगाया जाता है तो उसमें डायरेक्ट व बेंडिंग दोनों स्ट्रेसेस एक साथ डेवलप होते हैं, जिसका एनालिसिस हम कैसे करेंगे। अब इसमें हम क्या देखना चाह रहे हैं, हम इसमें देखना चाहते हैं कि जो हमारा कॉलम हमने बनाया है वो कॉलम कभी भी टेंसाइल स्ट्रेसेस में फेल नहीं होना चाहिए। कॉलम में भाई थोड़ी बहुत भी अगर टेंसाइल स्ट्रेसेस आ गए, कॉलम में अगर थोड़े बहुत भी टेंसाइल स्ट्रेसेस आ गए तो टेंसाइल से आने का मतलब क्या, क्रैक आ गया, क्रैक आते ही फेल हो गया हमारा स्ट्रक्चर। बात क्लियर है क्या नहीं? तो हम क्या चाहते हैं कि उसमें किसी प्रकार की टेंशन डेवलप ना हो। तो टेंशन डेवलप ना हो उसके लिए हम क्या करें, लेकिन लोड को किसी इसेंट्रिसिटी पर लगाना भी जरूरी है। तो हम ये देखना चाहते हैं कि हम सेंटर से कितनी दूरी पर लगा सकते हैं मैक्सिमम, ठीक, और कितनी इधर, मतलब सेंटर से हम कितना तो इधर और कितना इधर, मतलब ई, कितना ई इधर कितना ई इधर हम लगा सकते हैं लोड को कि इस कॉलम के अंदर किसी प्रकार की टेंशन डेवलप ना हो। तो हम क्या निकालना चाहेंगे, maximum eccentricity limit for no tension in column. Column में नो टेंशन के लिए कितनी दूरी पर अपन इसको लगा सकते हैं लोड को, तो वो अपन ज्ञात करेंगे। ई मैक्सिमम को कैसे ज्ञात करेंगे अपन देखेंगे, यही अपन को डिस्कस करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपन इसके बारे में लिखते हैं, क्या लिखेंगे, कॉम्बाइंड डायरेक्ट बेंडिंग स्ट्रेस। आप इसमें एक दो लाइन लिखेंगे, डायग्राम नहीं बनाएंगे। हमेशा मैं आपको जब बोलूं तभी आपको लिखना है, जैसा बोलूं वैसे ही लिखना है, अदरवाइज आप अच्छे से नोट्स नहीं बना पाओगे। तो अपन हेडिंग डालेंगे combined direct and bending stress और इसमें डायरेक्टली लिखेंगे <clears throat> जब कॉलम पर लोड को सेंट्रिक लगाया जाता है, सेंट्रिक का मतलब क्या है, सिमेट्री पर, किसी ना किसी एक्सिस पर। ये कॉलम था, या तो आप इस एक्सिस पर आपने यहां लगाया बिल्कुल सीजी पर, ठीक है ना, ये है कॉलम पर लोड को सेंट्रिक लगाया जाता है तो उसमें केवल कौन से डायरेक्ट कॉम्प्रेसिव स्ट्रेसेस डेवलप होते हैं।
अतः इसमें टेंसाइल स्ट्रेसेस डेवलप नहीं होते हैं। इन्हें निम्न प्रकार ज्ञात किया जाता है। कैसे निकालेंगे डायरेक्ट स्ट्रेसेस को? सिग्मा डी बराबर पी अपॉन ए। ठीक है, ये लिख लिया। इसके बाद आप ये डायग्राम बना दोगे। तो भाई इसके लिए डायरेक्ट स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा हमारा? ये है अपना <clears throat> direct stress distribution. चारों तरफ क्या है? पी बराबर है सिग्मा बराबर पी अपॉन ए। ये हो गया भाई, आप इसको उतार दो, ये डायग्राम उतार दिया। अब इसके बाद अपन कंटिन्यू करेंगे, मैं इसको मिटा देता हूं। अब लिखेंगे इसके बाद अपन, लेकिन जब कॉलम पर लोड को किसी इसेंट्रिसिटी पर लगाया जाता है तो कॉलम में डायरेक्ट स्ट्रेसेस के साथ साथ बेंडिंग स्ट्रेसेस भी डेवलप होते हैं, जिससे टेंसाइल स्ट्रेसेस के डेवलप होने के चांस बढ़ते हैं। इन स्ट्रेसेस को निम्न प्रकार ज्ञात किया जाता है। देखो भाई, पहले तो मैं पूरा डायग्राम आता हूँ। ये हमारा कॉलम था, ये इसकी सीजी थी, यहाँ से ई डिस्टेंस पर ये लोड लग रहा था पी। इस लोड के कारण क्या हुआ, एम जनरेट हुआ कितना, पी इंटू ई। बात क्लियर है? तो इसके कारण हमारे दो स्ट्रेस डायग्राम बने। एक तो ये हुआ हमारा सिग्मा डी बराबर पी बाय ए। ये क्या है हमारा, ये है डायरेक्ट स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन। ये भाई ये जो इसका सरफेस है ना, यहाँ पर है, बात क्लियर है क्या नहीं, इस सरफेस पर है। इसका सरफेस कैसा होगा, इसके नीचे बना देता हूँ। ये है बी और ये है डी, ठीक, क्रॉस सेक्शन है ये। इस क्रॉस सेक्शन पर अपना डिस्ट्रीब्यूशन है और इस क्रॉस सेक्शन पर अपना जो दूसरा स्ट्रेस होगा, इधर की तरफ तो होगा क्या, बेंडिंग स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन है ये। तो ये है अपना सिग्मा बी बराबर M by Z, sigma B बराबर एम बाय जेड। ये तो है कंप्रेसिव और ये है अपना टेंसाइल, ठीक। ये कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन है अपना, ये है बेंडिंग स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन। इन दोनों को अगर अपन जोड़ेंगे, इन दोनों को जोड़ने पर भाई अपना डायग्राम कैसा भी बन सकता है, जैसा हमने प्री स्ट्रेस में बनाया था। हो सकता है ये वाली वैल्यू, ये वाली वैल्यू, हो सकता है अपना ये ऐसा बन जाए, मतलब इधर भी कंप्रेशन इधर भी कंप्रेशन। हो सकता है इधर थोड़ी बहुत टेंशन रह जाए। भाई ये तो जुड़ जाएँगे, इधर वाले पॉइंट पे तो जुड़ जाएँगे, P A upon P A M by Z, ये तो जुड़ गए M by Z plus P by A, लेकिन इधर तरफ तो घटेगा ये, इधर तो क्या हो जाएगा पी बाई ए माइनस में एम बाई जेड। क्यों घटेगा? क्योंकि ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव है। अब इस लाइन पर बना रहे हैं ना अपन, इस लाइन पर, इस लाइन पर अपना क्या है ये, तो रिजल्टेंट डायग्राम अपना कैसा बन सकता है, हो सकता है इधर की तरफ तो क्या आया अपना, केवल ये दोनों वैल्यूज तो जुड़ेंगी अपने, ठीक है, पी बाई ए और एम बाई जेड ये तो जुड़ जाएँगी, इस वाले पोर्शन पे क्या है घटेंगी। अगर ये वाली वैल्यू हमारी क्या है पी बाई ए, ये तो कॉम्प्रेशन को हम पॉजिटिव मान रहे हो, मैं चलो यहाँ लिख देते हैं कंप्रेशन पॉजिटिव टेंशन नेगेटिव लिख देते हैं अपन।
Compression positive, tension negative. अब अगर है ना इन दोनों को अपन जोड़ते हैं, मान लो इसकी वैल्यू तो हमारी कितनी 10 और इसकी है 5, तो 10 माइनस 5 तो 5 आया, तब तो डायग्राम हमारा कैसा बन जाएगा, ये वैल्यू है मान लो 10 और ये है 5, ये भी 5 हो गई। तो अगर मैं इसको बेस मान रहा हूँ जीरो को, तो प्लस तो इसके नीचे बनाऊंगा, माइनस इसके ऊपर बनाऊंगा, तो ये कितना होगा 10 प्लस 5 15, ये तो हो गया 15। और इधर कितना हो गया 10 माइनस 5, माइनस क्यों लिख रहा हूँ क्योंकि ये टेंसाइल है, 10 माइनस 5 बराबर माइनस, सॉरी दस माइनस पाँच बराबर पाँच, तो इसका डायग्राम बन गया अपना ये। मतलब पूरे पर ही दोनों तरफ एन ए के इधर भी इधर भी दोनों तरफ क्या है हमारे कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस डेवलप हो रहे हैं। लेकिन अगर मैं देखता हूं इसकी वैल्यू मान लीजिए, इसकी वैल्यू हमारी 2 और ये आ रही है 5, तो देखो 2 प्लस 5 ये तो हो गया हमारा 7, बिल्कुल सही है। लेकिन ये कितना होगा दो माइनस पाँच बराबर माइनस तीन, इसका मतलब क्या है यहाँ पर कुछ ना कुछ हमारे टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप हो रहे हैं। और टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप होने का मतलब क्या है, टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप होने का मतलब है कि हमारा ये जो कॉलम है ये इस तरह से इसके ऊपर फोर्स यूं लगेगा, तो यहां से ये क्या होगा टेंसाइल स्ट्रेस, मतलब ये ऊपर की तरफ उठेगा, क्रॉस सेक्शन पर स्ट्रेस है ये, ये जब ये ऊपर की तरफ जब उठेगा इस क्रॉस सेक्शन पे ऊपर की तरफ ये यूं लग रहे हैं स्ट्रेसेस, इसका मतलब क्या है इस क्रॉस सेक्शन इधर ये ऊपर की तरफ खींच रहा है और क्रॉस सेक्शन की तरफ को ऐसे स्ट्रेस लग रहे हैं हमारे दबते हुए। जब ये कोई खिंचने, कोई खींचने वाली चीज ऊपर की तरफ लगी हुई है तो इसको खींचेगा खींचेगा तो क्या हो जाएगा, ये हमारे बीच में इस तरह से क्रैक आ जाएंगे। क्रैक आते ही ऊपर खींचेगा, जब ये क्रैक आते ही क्या हो गया हमारा खत्म हो गया, कॉलम फेल हो गया। तो ये होते हैं हमारे टेंसाइल स्ट्रेस। तो रिजल्टेंट अपना कैसा उस पर डिपेंड करता है, रिजल्टेंट हमारा कैसा होगा। अब हम चाहते हैं कि टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप ना हो, तो उसके लिए देखो जब आप ये चाहते हो टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप ना हो, इसका मतलब क्या है कि ये जो P upon A की वैल्यू है नेगेटिव कब आएगा, आप इसमें से ये घटाओगे और इसकी वैल्यू कितनी आ जाए, या तो जीरो आ जाए। जीरो आते ही क्या है यहाँ पर ना तो टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप होंगे और ना ही कॉम्प्रेसिव, कैसे भी नहीं होंगे। माइनस का मतलब क्या है टेंसाइल, प्लस का मतलब क्या है कॉम्प्रेसिव। प्लस आ रहे तो कोई दिक्कत ही नहीं है, जीरो आ रहे हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है। क्यों, चलो कॉम्प्रेसिव नहीं आ रहे कोई बात नहीं, लेकिन टेंसाइल भी तो नहीं आ रहे, ठीक है। अगर यहां पर वैल्यू क्या आती है माइनस आती है तो अपने लिए गड़बड़ है। माइनस कब आएगी, जब इसकी वैल्यू इससे क्या हो कम हो, देखो दो पांच से कम है तभी तो ये वाली वैल्यू माइनस आएगी हमारी। तो हम क्या चाहते हैं, हम टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप करना नहीं चाहते, तो हम, हम क्या करेंगे कि P by A की value should always be greater than equal to M by Z. जब ये कंडीशन बैठेगी ना, इसका मतलब उसमें किसी प्रकार के टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप नहीं होंगे। और जब टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप नहीं होंगे तो इसके अकॉर्डिंग हम क्या निकालेंगे, इसेंट्रिसिटी की कितनी दूरी पर हम इसको पी को लगा सकते हैं। तो इसेंट्रिसिटी इस, इस, इसी कंडीशन से निकल के आएगी। तो इस कंडीशन को अप्लाई करने पर हमें कॉलम के अंदर किसी प्रकार के टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप नहीं होंगे। तो आप देखो ये पूरा पूरा डायग्राम बना दो, इसके नीचे फिर हम लिखेंगे। आप ये कंप्लीट उतार दो, मैं इसको मिटाता हूं, अब आप पॉज करके उतार लेंगे, मैं मिटा दूंगा।
ये रेक्टेंगल बनाया था मैंने, इसके नीचे देखो उसका सेक्शन बना दिया, बी बाई डी रेक्टेंगल है ये, आप थोड़ा रेक्टेंगल बना देना। इसके नीचे लिखेंगे इस कंडीशन में, इस कंडीशन में स्ट्रेसेस को निम्न प्रकार ज्ञात किया जाता है। कैसे ज्ञात करेंगे? ऐसे ज्ञात करेंगे अपन, sigma B, sorry sigma D, पहले डायरेक्ट निकालते हैं, सिग्मा डी कंप्लीट लिख देते हैं अपन इसे, डायरेक्ट स्ट्रेसेस मतलब सिग्मा डी और बेंडिंग स्ट्रेसेस, सिग्मा डायरेक्ट तो क्या हो जाएगा हमारा पी अपॉन ए, खत्म बात। और हमारा बेंडिंग क्या हो जाएगा एम बाय जेड, ये भी खत्म बात। टोटल स्ट्रेसेस, टोटल स्ट्रेस क्या होंगे हमारे, सिग्मा बराबर sigma D plus minus sigma B. भाई मैंने प्लस माइनस क्यों लिखा है, क्योंकि मैक्सिमम मिनिमम निकालने हैं, तो मैक्सिमम तो क्या होगा हमारा sigma D plus sigma B, और मिनिमम क्या होगा sigma D minus sigma B. Maximum यहीं लिख देता हूं, सिग्मा मैक्स बराबर sigma D plus sigma B and sigma minimum बराबर sigma D minus sigma B. तो ये हमारे कंप्लीट स्ट्रेसेस आ चुके हैं, टोटल स्ट्रेसेस इस तरह से हम निकालते हैं। अब देखो, अब हम कॉलम वाली वो कंडीशन लिखेंगे जो मैं आपको बता रहा था कि कॉलम में टेंसाइल स्ट्रेसेस डेवलप नहीं होने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो मिनिमम स्ट्रेसेस थे ना, इनकी वैल्यू क्या है, जीरो के बराबर या ज़्यादा होनी चाहिए। तो जीरो के बराबर या ज़्यादा कब होगी, इसको आप जीरो कर दो जब sigma D minus sigma B इधर चला जाए, बराबर या ज़्यादा कब होगी, जब सिग्मा डी की वैल्यू सिग्मा बी से ज़्यादा या बराबर हो। अब अपन इसके नीचे लिखेंगे condition for no tension in column. इसमें लिखेंगे कॉलम में लोड को मैक्सिमम इतनी इसेंट्री पर रखा जाता है जिससे कि कॉलम में टेंसाइल स्ट्रेसेस डेवलप ना हो। वह इस कंडीशन को वह इस कंडीशन के लिए इस कंडीशन के लिए डायरेक्ट स्ट्रेसेस की वैल्यू बेंडिंग स्ट्रेसेस के बराबर या अधिक होनी चाहिए। देयरफॉर सिग्मा डी, इसके नीचे आप इसको उतार देंगे, मैं इसको मिटाता हूं भाई। तो अपन नो टेंशन के लिए क्या कंडीशन है, इसके नीचे लिख देंगे for no tension sigma D should be greater than equal to sigma B और P upon A should be greater than equal to M by Z. यहाँ से अपन क्या निकालेंगे, पी अपॉन ए क्या है, बी इंटू डी। बस अभी तो यही लिखो आप, वो हर एक चीज़ के लिए अलग अलग होगा अपना, ठीक है। इस पी इंटू जेड अपॉन में A, P upon A greater than equal to M क्या होता है, पी इंटू ई अपॉन में जेड। पी से पी कैंसिल, तो ई क्या आ गया हमारा, यहाँ से हमारा जो ई आया वो आया E, E should be less than equal to, P से पी कैंसिल हो गया, Z by A, Z by A, ये है हमारा मैक्सिमम। तो इस प्रकार हमारी क्या निकलती है, मैक्सिमम एसेंट्रिसिटी, कि भाई मैक्सिमम एसेंट्रिसिटी की वैल्यू अगर जेड बाई ए से कम या बराबर है तो हमारी मैक्सिमम इसेंट्रिसिटी मतलब क्या है, जो भी हमारी ये जो कॉलम है इसमें आप मैक्सिमम कितना रख सकते हो, जेड बाई ए। आपने इस कॉलम के जो सेक्शन है, सेक्शन कैसा हो सकता है, कॉलम हो सकता है हमारा कैसा हो, रेक्टेंगल हो, स्क्वायर हो, हो सकता है कॉलम हमारा सामने दिखने पे ऐसा, लेकिन कैसा सर्कुलर है, कैसा भी हो सकता है। तो आप उसका क्या निकाल लो, जेड बाय ए निकाल लो। जेड बाय ए निकालोगे तो उसकी कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी, कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी। मान लो आपने, आपका कॉलम कैसा था, आपका कॉलम था सर्कुलर, और आपने जेड बाय ए वैल्यू निकाली, वो वैल्यू आई हंड्रेड एम एम, और ये टोटल था कितना, फाइव हंड्रेड एम एम। मतलब आप सेंटर से सौ एम एम दूर आप जा करके ये जो आपने इस तरह से बना दिया सौ एम एम कहीं पर भी, चाहे यहाँ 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 कहीं पर भी, इस एरिया में कहीं पर भी आप लोड को लगा दोगे ना, कहीं पर भी लगा दोगे लोड को, आपने यहाँ लगा दिया तो है तो एसेंट्रिसिटी पे, मैक्सिमम दूरी कितनी है सौ एम एम, तो आपने सेंटर से यहाँ पचास एम एम की दूरी पर आपने लगा दिया, तो उस लोड के कारण लोड इनटू में डिस्टेंस कितना है पचास एम एम, मोमेंट आएगा क्या, बिल्कुल आएगा, लेकिन मोमेंट आने के बावजूद भी उसमें टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप नहीं होंगे, ठीक है ना, वो हमको यहाँ से आएगा। तो ये है इसका यूज अपना मैक्सिमम इसेंट्रिसिटी निकालने के लिए अपन कैसे निकालते हैं, इस तरह से निकालते हैं। ये maximum should be less than equal to Z by A. तो मैक्सिमम इसेंट्रिसिटी की वैल्यू हमेशा हर सेक्शन के लिए, हर सेक्शन ये अपना कॉमन आ गया। अब हर सेक्शन के लिए मैं आपको लिख दूंगा एक्चुअल में कितनी होती है, ये तो अपना कॉमन हो गया। कॉमन के बाद में अपन हर सेक्शन निकालेंगे, अपन रेक्टेंगल के निकालेंगे, रेक्टेंगल में भाई कितने सेंटर से कितनी दूरी पर रख सकते हैं हम, ठीक है, वो दूरी लिखेंगे फिक्स। और अपन स्क्वायर में कितना रख सकते हैं, सर्कल में कितना रख सकते हैं, होलो में कितना रख सकते हैं, इन सभी चीज़ों को अपन अभी देखेंगे वन बाय वन। फिलहाल आप ये वाली कंडीशन लिख देंगे। अतः कॉलम पर पॉइंट, इस लाइन को समझेंगे तसल्ली से, लोड को Z by ए से कम डिस्टेंस पर रखने पर कॉलम में टेंसाइल स्ट्रेसेस डेवलप नहीं होते हैं। उतार दो आप ये अपनी जनरल, ये है general condition for all section, ठीक है। अब इसको मिटा रहा हूं मैं, आप उतार लेंगे।
इसके बाद में अपन लिखेंगे मैक्सिमम, हेडिंग डालेंगे maximum limit of eccentricity for different sections. सबसे पहले अपन देखते हैं रेक्टेंगुलर सेक्शन। ठीक, तो देखो भाई ये अपना रेक्टेंगुलर सेक्शन था, तो ये अपना रेक्टेंगुलर सेक्शन सीजी है, ये अपना बी है और ये डेप्थ है डी। ठीक है भाई, ये हमारी विड्थ बी है और ये डेप्थ डी है, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस ये है डी। तो देखो E should be less than equal to Z by A, तो E should be less, Z कितना होता है B D square by six, लेकिन हम तो दो हो गई देखो हमारे पास इसेंट्रिसिटी, एक तो हो गई कि आप ये बताओ कि एक्स एक्स एक्सिस पर आप सेंटर से कितनी दूरी पर लगा सकते हो, मतलब लोड को इस लाइन पर कहाँ लगा सकते हो, वो भी तो इसेंट्रिसिटी होगी। एक लोड को आप इस लाइन पर भी लगा सकते हो, आपने यहाँ लगा दिया तो भी हमारी इसेंट्रिसिटी हो गई। अगर आप लोड को यहाँ लगा दोगे तो इस आधे पार्ट पर तो कंप्रेशन होगा, इस आधे पर टेंशन। और अगर आप इस वाली लाइन पर लगाते हो कहीं पे लोड को, इस वाली लाइन पर यहाँ लगा दिया, यहाँ लगा दिया, तो इस वाले आधे पार्ट पर कंप्रेशन, इस वाले आधे पार्ट पर टेंशन। तो अपने पास दो हो गए, एक तो हो गया, अपन को कौन सी निकालनी है, ये ये दूरी निकालनी है। ये दूरी कौन सी होगी हमारी ई एक्स एक्स, और ये वाली दूरी कौन सी होगी ई वाई वाई, मतलब eccentricity on Y Y axis. तो पहले मैं निकालना चाह रहा हूं किस चीज को, पहले मैं निकालना चाह रहा हूं ई एक्स एक्स को। तो ई एक्स एक्स क्या होगा हमारा, जेड एक्स एक्स अपॉन में ए, और जेड एक्स एक्स क्या होगा हमारा, आई एक्स एक्स अपॉन में वाई एक्स एक्स। तो मतलब आप एक्स एक्स के अकॉर्डिंग आई को निकालो, moment of inertia about X क्या होता है अपना बी डी क्यूब अपॉन में ट्वेल्व, मतलब क्या आ जाएगा हमारा B D square, B D square by six into में एरिया, एरिया क्या होता है हमारा बी इंटू में डी, तो बी डी से बी डी कैंसिल क्या आया डी बाय सिक्स, तो E X X should be less than equal to D by six, एक तो ये हो गया, और E Y Y less than equal to Z Y Y upon में ए बराबर D B square by six into में बी इंटू में डी बराबर बी बाय सिक्स। तो यहाँ से हमारा ई वाई वाई आया less than equal to B by six. तो ये अपनी दो चीज़ आ चुकी हैं। दो चीज़ क्या आ गई अपनी कि जो आपका ई एक्स एक्स की वैल्यू डी बाय सिक्स से कम, कि आप जो एक्स एक्स एक्सिस है उस पर आप लोड को मैक्सिमम कितनी दूरी बढ़ा सकते हैं सेंटर से, ये डी बाय सिक्स, मतलब यहाँ से होगी अपनी ये दूरी, ये अपनी वाई वाई एक्सिस थी, ठीक है, तो इसमें अपनी ये दूरी हो गई यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस, इसको मैं नीचे बता देता हूँ, ये डिस्टेंस होगी हमारी B, sorry D by six, इस पर ई एक्स एक्स में तो eccentricity B D square by six Y Y पर, तो ये डिस्टेंस होगी हमारी कितनी, बी बाय सिक्स और ये बी बाय सिक्स। मतलब आप यहाँ पर एक्स एक्स के सापेक्ष में आप जब मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालोगे, ठीक है, एक्स एक्स के सापेक्ष में आप निकालोगे ना मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे होता है देखो, मैं आपको नेक्स्ट से नेक्स्ट मिनट बताऊंगा। वैसे तो ये एक्स एक्स है एक्सिस, तो उसके सापेक्ष में ऐसे रोटेशन, ठीक है, और वाई वाई के सापेक्ष में कैसा होगा, ऐसा रोटेशन। ऐसे रोटेशन को रोकने के लिए, ठीक है, उसे बोलेंगे अपना कौन सा moment of inertia about X X और वाई वाई। तो ई एक्स एक्स निकालने के लिए अपन को कौन सा यूज करना पड़ेगा, आई एक्स एक्स का यूज करना पड़ेगा, और वो क्या होगा हमारा बी डी क्यू अपॉन में ट्वेल्व होगा, ठीक है। तो यहाँ आपने कितनी दूरी आई, डी बाय सिक्स आई दूरी। तो इसका मतलब ये, ये नहीं है आपकी दूरी की, मतलब ये वाली दूरी आई है अपनी, ये वाली दूरी, ये, ये दूरी तो होगी अपनी बी बाय सिक्स, और ये वाली दूरी होगी अपनी क्या, डी बाय सिक्स। इस एक्सिस के रेस्पेक्ट में अलग अलग निकल रहे हैं। ई एक्स एक्स का मतलब है, ई एक्स एक्स का मतलब क्या है, एक्स एक्स एक्सिस पर नहीं है, मैंने गलत बोल दिया था। ई एक्स एक्स का मतलब क्या होता है कि हमारा जो एक्स एक्स है उसके रेस्पेक्ट में अपन निकाल रहे हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया को। तो आपको सिंपली ये ध्यान रखना है, अपने ये चार पॉइंट बन गए क्या कि अपने सेंटर से कितनी दूरी पर, इस लाइन पर तो बी बाई सिक्स दूरी पर इधर, बी बाई सिक्स पर इधर मैं जा सकता हूं। इसका मतलब टोटल कितनी दूरी पर जा सकता हूं मैं, बी बाय थ्री। और ऐसे ही एक्स एक्सिस से ऊपर नीचे कितना जा सकता हूं, यहां पर मैं जा सकता हूं भाई, ये ऊपर जा सकता हूं मैं डी बाय सिक्स और नीचे भी डी बाय सिक्स। इसका मतलब मैं टोटल कितना जा सकता हूं, टोटल मैं जा सकता हूं यहां पर, टोटल मैं जा सकता हूं डी बाय थ्री, ठीक है। तो टोटल मैं यहां पर डी बाय थ्री जा सकता हूं और यहां पर जा सकता हूं मैं टोटल डी। तो ये जो आपको दिख रहा है, इन चारों पॉइंट को अगर मैं जोड़ देता हूं यूं, तो एक एरिया बनता है। इस एरिया को बोलते हैं अपन कर्ण या फिर कर्नेल, कर्ण डिस्टेंस। तो ये होता है बीच का जो एरिया है, इसको बोलते हैं कोर बोलते हैं या कर्ण बोलते हैं। तो ये कोर क्या है अपना, ये एरिया है जिस एरिया में आप कहीं पर भी लोड को लगा दोगे ना, ये अपनी बाउंड्री लाइन बना दी अपन ने, इस एरिया में आप कहीं पर भी लोड को लगा दोगे तो आपके इस, ये जो अपना कॉलम है इसमें किसी प्रकार के टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप नहीं होंगे। तो ये थी अपनी पूरी पूरी कंडीशन इसकी। इसके बाद में अपन नेक्स्ट देखते हैं इसी के अंदर।
मैं इसको मिटा देता हूँ। इसमें एक लाइन लिख लेंगे अपन, ये तो आपने लिख लिया, इसमें अपन नोट डालकर लिख लेंगे। अतः रेक्टेंगुलर सेक्शन में मिडिल थर्ड लेंथ पर, मिडिल थर्ड मतलब देखो B by three, D by three, middle third हो गया ना, मिडिल थर्ड लेंथ पर लोड लगाने पर टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप नहीं होते, जिसे कि मिडिल थर्ड रूल कहते हैं। इसे ही कहते हैं मिडिल थर्ड रूल। तो आपसे कहे कितनी दूरी पे लगा सकते हो आप इसे, बी बाय थ्री पर। इसेंट्रिसिटी क्या है, बी बाय सिक्स और डी बाय सिक्स। ये तो इसेंट्रिसिटी है और ये दूरी है। इसी में अपन नोट नंबर टू लिखेंगे, इसको आप ए लिख दो और नोट नंबर बी लिख दो। नोट नंबर बी क्या है हमारा, वो लिखेंगे अपन मैक्सिमम इसेंट्रिसिटी वाले पॉइंट्स को मिलाने पर प्राप्त हुआ एरिया क्या कहलाता है, कोर या कर्नल कहलाता है। ठीक है भाई, कर्नल, कोर या कर्नल कहलाता है। इसी में लिखेंगे अपन इस एरिया में, मैं ऊपर लिख देता हूं, इसके बाद क्या लिखना है, इसी में कंटिन्यू करना है। इस एरिया में कहीं भी लोड लगाने पर टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप नहीं होते हैं। ठीक है भाई, आप इसको उतार दो, उसके बाद फिर मैं सेकंड लिखता हूं, इसको मैं मिटा रहा हूं।
इसके बाद अपन सेकंड लिखेंगे किसके बारे में, सेकंड अपन लिखेंगे इसके बाद में रेक्टेंगुलर पोर्शन के बारे में। हाँ <clears throat> सेकंड अपना रेक्टेंगुलर होलो सेक्शन। देखो भाई ये डिस्टेंस है हमारी कैपिटल बी और ये डिस्टेंस है हमारी स्मॉल बी, ये डिस्टेंस है हमारी कैपिटल डी और ये डिस्टेंस है हमारी, इसको मैं अलग पेन से लिखता हूँ, स्मॉल बी, और ये डिस्टेंस है हमारी स्मॉल डी। ठीक है, अब देखो मैं इसका बनाता हूँ आपको। ये हमारा होलो सर्कुलर है। होलो का मतलब क्या है, बीच में से खाली है। ये अपना होलो है, होलो के अंदर अपन ऐसे है ये होलो, ये सॉलिड पार्ट है जो उसमें मैं बाकी बीच में खाली है ये। इसका अपन क्या होगी अपनी, डायरेक्ट मैं लिख रहा हूँ E X should be less than equal to capital B D cube minus small B D cube upon में सिक्स डी इंटू में B D minus small B D, और ई वाई वाई बराबर less than equal to D B cube minus small D B cube upon में सिक्स बी इंटू में B D minus B D. ये दो फॉर्मूले इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये अपना, फिर भी मैंने लिखवा दिया है। इसको उतार लो, मैं मिटाता हूँ। तीसरा लिखते हैं अपन, इस तीसरा लिखते हैं अपन। तीसरा देखो, स्क्वायर सेक्शन, सेम वही है, मिडिल थर्ड रूल होगा इसमें भी। बस इसके अंदर क्या है हमारी, इसके अंदर बस एक फ़ायदा है कि देखो ये पॉइंट हमारा ये, ये तो इसके अंदर भी एक स्क्वायर और बन जाएगा बस। <clears throat> ये मान लीजिए ये आपकी टोटल लेंथ है हमारी ए, तो ये है हमारा A by six, A by six, तो ये हो गया आपका ए बाय थ्री, और ये भी क्या हो गया हमारा ए बाय थ्री। इसमें भी क्या होगा हमारा ई एक्स एक्स बराबर, इसमें दोनों चीज़ बराबर हो जाएंगी, E Y Y less than equal to A by six, क्योंकि इसमें क्या है सारी सारी लेंथ हमारी ये ए ए है, सभी साइड क्या होती है सेम होती है ना, तो वहाँ पर बी और डी का चक्कर नहीं है कि यहाँ पर दोनों के लिए क्या होगा सेम ही होगा। ठीक है, फिफ्थ लिख, फोर्थ लिखते हैं, इसको मिटा, मिटा रहा हूं मैं, फोर्थ लिखते हैं। तो ये भी मिडिल थर्ड रूल पर काम करता है अपना, कौन सा वाला <clears throat> स्क्वायर। फोर्थ है हमारा सर्कुलर सेक्शन। इसमें क्या होता है, इसमें देखो भाई, अगर ये हमारा डायामीटर है तो इस डायामीटर से डी बाई एट इधर और डी बाई एट अपन इधर जाएंगे, तब जा कर के हमारा ये बनता है। ठीक है, तो अगर ये कंप्लीट डायामीटर पूरा ही बता देता हूं मैं, ये आएगा डी बाई एट, ये भी डी बाई एट, तो ये कितना हो गया हमारा डी बाई फोर, और ये डायमीटर कंप्लीट कितना हमारा कैपिटल डी, तो ये है हमारा डी बाई फोर। ठीक, तो ये कौन सा रूल होगा हमारा, इस एरिया को हम क्या बोलते हैं, कोर या कर्नल। तो इसमें हमारी ई एक्स एक्स बराबर ई वाई वाई बराबर, इसमें भी सेम हो जाएगी, क्या हो जाएगी डी बाई एट। तो अगर आपसे पूछता कि इसेंट्रिसिटी कितनी होगी, इसेंट्रिसिटी तो होगी हमारी, यहाँ सेंटर से लेते हैं तो सेंटर से कितनी दूरी पर डी बाई एट पर लगा सकते हैं मैक्सिमम, डी बाई एट इधर, डी बाई एट इधर, डी बाई एट इधर, डी बाई एट इधर। लेकिन कहेगी टोटल आप कितने लेंथ पर लगा सकते हो पूरे सेक्शन में अपन डी बाई फोर पर, इसलिए अपन इसको क्या बोलते हैं मिडिल फोर्थ रूल। यहां मिडिल फोर्थ रूल कार्य है। सेम चीज जो नोट वन और टू थे ना उसके सेम यहां पर लिख देंगे अपन। शॉर्ट में लिखना चाहते हैं यहाँ पर मिडिल फोर्थ, क्यों बोलते हैं मिडिल फोर्थ, मैंने बता दिया। मिडिल का जो अपना फोर्थ पोर्शन है उसमें लगाओगे तब जाकर के इसमें किसी प्रकार के टेंसाइल स्ट्रेस डेवलप नहीं होंगे। ठीक है, इसको उतार देंगे। अब लास्ट लिखते हैं अपन फिफ्थ। तो ये मिडिल थर्ड मिडिल फोर्थ दोनों रूल हो गए।
फिफ्थ है अपना हॉलो सर्कुलर सेक्शन। मतलब क्या है इसके अंदर, ये है इसके अंदर एक और सर्किल है, इसका डायमीटर स्मॉल डी और इसका डायमीटर है अपना कैपिटल डी। हॉलो का मतलब क्या है, ये अपना सॉलिड पार्ट है जो मैंने आपको दिखा दिया, इसके अलावा पूरा क्या है हमारा हॉलो पार्ट है। तो इसमें हम जो निकालेंगे ई एक्स एक्स बराबर ई वाई वाई बराबर D square plus D square upon में एट, बराबर नहीं आएगा, less than equal to eight D. तो ये होती है हमारी मैक्सिमम इसेंट्रिसिटी। यहाँ पर कैपिटल डी क्या है हमारा, एक्सटर्नल डायामीटर, स्मॉल डी क्या है हमारा, इंटरनल डायामीटर। ठीक है भाई, तो मैंने आपको ये कंप्लीट बता दिया किस चीज़ के बारे में, इसेंट्रिसिटी के बारे में, और ये हमारा कंप्लीट दोनों हो चुके हैं। कंबाइंड स्ट्रेसेस दो थे हमारे, कंबाइंड बेंडिंग टॉर्जन और combined direct and bending stresses. तो अपना ये कंप्लीट हो चुका है टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक अपन पढ़ेंगे स्ट्रेन एनर्जी। ठीक है, thank you so much, revision करते रहें भाई।